थोड़ा आप समझते हैं। अब आपने सोच लिया, आपने पूरा दिमाग लगा लिया, बात नहीं, बात नहीं, इधर बोर्ड पे, सब कोई बोर्ड पे लिखने का बहुत मौका देंगे आज, अभी और चार क्वेश्चन है, सो don't worry. आपने कुछ सोचा होगा भी, कुछ अपनी इंटरप्रिटेशन निकाले होंगे। अब मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं, तो अब आपको क्या लगेगा कि आपने पूरा दिमाग लगाया, कुछ सोचने की कोशिश की, और अब मैं समझाऊंगा तो आपको गैप जो है ना वो दिखेगा, और उस गैप को फिल करने के लिए दिमाग पूरी तरह क्या करेगा, सोचेगा। तो चलिए एक एक करके अंडरस्टैंड करते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या है? क्वेश्चन कहता है in a gentle way, in a gentle way you can shake the world. अब एक एक करके, यहां कीवर्ड क्या है? कीवर्ड पहले पहचानिए, तो कीवर्ड वन, दूसरा क्या है? कीवर्ड टू। मैं यदि दोनों को कनेक्ट कर दूं तो एग्जामिनर को समझ में आ जाएगा क्वेश्चन। तो पहला काम ऑलवेज कीवर्ड को मिस नहीं करना है, कीवर्ड को क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है। मैं हर क्वेश्चन में कीवर्ड आइडेंटिफाई करूंगा। यदि आपने एक भी कीवर्ड छोड़ दिया तो पूरा क्वेश्चन नहीं हो पाया, आपका इंटरप्रिटेशन अधूरा रह जाएगा। समझ में मेरी बात को? इसीलिए कीवर्ड को आइडेंटिफाई करना बहुत ही जरूरी है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि in a gentle way you can shake the world. Gentle, अब इसका मतलब है कुछ ऐसा है कि जनरली जेंटल का उल्टा क्या होता है? इसका मतलब जनरली, जनरली लोगों को लगता है कि जेंटल की जगह पे क्या-क्या, एग्रेसिव, वायलेंट, फोर्सफुल, लाउड एक्शंस। तो जनरली लोगों को लगता है कि एग्रेसिव मेथड से, आप देखते हैं कहीं कूप होता है तो कूप क्या होता है, एग्रेसिव। सत्ता चेंज कराते हैं, वायलेंस। जितने फ्रीडम मूवमेंट आप देखिएगा दुनिया में मैक्सिमम क्या रहे हैं, वायलेंट रहे। तो कहने की कोशिश कर रहा है कि जनरली लोगों को लगता है कि एग्रेसिव मेथड से, वायलेंट, फोर्सफुल, लाउड एक्शंस से ही बड़ा बदलाव लाया जा सकता है।
जनरली। लेकिन ये कोट किसने दिया? महात्मा गांधी जी ने। उन्होंने कहा नहीं नहीं। अब उनके यहां जेंटल का मीनिंग क्या है? Peaceful, non violence, truth, satyagraha, small steps. समझ में मेरी बात को? देखिए इंटरप्रिटेशन आपको ड्रॉ करना है। कह रहा है सेक द वर्ल्ड। अब सेक तो सेक, सेक तो दो, सेक का मतलब क्या है? चेंज। लेकिन चेंज तो दोनों हो सकता है, डिस्ट्रक्टिव एंड कंस्ट्रक्टिव। लेकिन यहां पे किसकी बात कर रहा है वो? इसीलिए हमको इस साइड नहीं, इस साइड जाना। अगेन मैं अभी ओवरऑल Essay की बात नहीं कर रहा हूं, मैं अभी कहां बात कर रहा हूं, सिर्फ कौन से पैराग्राफ पे? पहले पैराग्राफ। समझ में? तो पहले मैंने ऐसे तोड़ दिया क्वेश्चन को। इसका मतलब है मैं इस क्वेश्चन को यदि आपकी जगह होता तो मैं लिखता कि जनरली ट्रेडिशनली लोगों को लगता है कि aggressive, violence, loud action, forceful method से ही बड़े बदलाव किए जा सकते हैं। लेकिन गांधी जी ने इस कोट के थ्रू यह कहा कि जेंटल, जेंटल का मतलब क्या है? Peaceful, non violent, truth, satyagraha, small steps, इससे भी क्या किए जा सकते हैं? बड़े बदलाव। पॉजिटिव से हम पॉजिटिव ले रहे हैं, कंस्ट्रक्टिव पॉजिटिव बदलाव लाया जा सकता है। मीनिंग क्लियर हो गया क्या? बस इतना ही पहले पैराग्राफ में कर देना था, बहुत ज्यादा ज्ञान नहीं देना था, एकदम सिंपलेस्ट। कोई डाउट यहां? कोई डाउट? अब थोड़ा देखते हैं हम लोग कि ये कहने की बात हम ऐसा क्यों कह रहे हैं। क्या सिर्फ गांधी जी ने बोला या इसका कुछ हुआ भी? ठीक है, देखते हैं थोड़ा बैकग्राउंड, बैकग्राउंड थोड़ा देखते हैं। एक मिनट, एडिशन किससे होगा?
ठीक है, मैं हाँ यहां ले लेता हूं। देखते हैं थोड़ा बैकग्राउंड, बस रुक जाइए, बैकग्राउंड देखते हैं, कॉन्टेक्स्ट, थोड़ा बैकग्राउंड देखते हैं कुछ। क्या कुछ ऐसे एग्जांपल्स हैं क्या? इंडिया का क्या freedom movement led by Gandhi ji. Tool क्या थे? पूरी ब्रिटिश साम्राज्य को क्या किया उन्होंने? सेक किया। और जेंटल अप्रोच किस चीज का था? ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस, पहला। दूसरा साउथ अफ्रीका, नेल्सन क्या अपार्थाइड मूवमेंट, उन्होंने साउथ अफ्रीका को क्या बनाया? रेनबो कंट्री बनाया ना। वो भी 27 साल जेल में थे। उन्होंने किसका रास्ता अडॉप्ट किया? नेल्सन मंडेला ने किसका रास्ता अडॉप्ट किया? फॉरगिवनेस। बोला माफ करो गोरों को, और हम क्या करें? नेशन बिल्ड करते हैं। 27 साल उनको जेल में बंद रखा, लेकिन तब भी उन्होंने किसकी बात की? रिवेंज की जगह, रिवेंज की जगह फॉरगिवनेस। फॉरगिवनेस सॉफ्ट टूल है, जेंटल टूल है। ऐसे आप बहुत सारे एग्जाम्पल, मार्टिन लूथर किंग, और बताइए। अभी देखिएगा, अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, हमने देखा पूरी दुनिया भर में इजराइल, फिलिस्तीन, रसिया, यूक्रेन, अंत में आप देखेंगे इसका रेजोल्यूशन किससे निकलेगा? Peaceful talk. इसका मतलब वार तो सॉल्व नहीं कर पाया, कितने वार लड़े गए, लेकिन अंत में सॉल्यूशन किससे आता है? पीसफुल। पीसफुल टॉक ही सॉल्यूशन है, और वही क्या करेगा? दुनिया को एक नया रंग देगा। तो ये हमारा क्या है? बैकग्राउंड है, कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो कॉन्टेक्स्ट दिए, बैकग्राउंड दिए। एक और एग्जाम्पल आपको लेता हूं। मान ले कहा आपने कि विमेन एम्पावरमेंट, विमेन एम्पावरमेंट, अभी इससे पहले क्वेश्चन भी 69 में ही पूछा है, women empowerment in context with political empowerment. इसका मतलब क्या है? इसका बैकग्राउंड क्या हो सकता है? हमने महिला रिजर्वेशन नहीं, कॉन्टेक्स्ट ये था कि हम जब, अ, अपने, अ, लोकसभा में देखते हैं, राज्यसभा में देखते हैं, तो मात्र 14 से 15% क्या थी? महिलाएं थी।
स्टेट असेंबलीज में देखते हैं तो लेस देन टेन परसेंट थी कहीं कहीं। इसका मतलब क्या है कि विमेन का रिप्रेजेंटेशन ही नहीं था, इसीलिए हमने क्या किया, विमेन एम्पावरमेंट में पॉलिटिकल एम्पावरमेंट बहुत, उनका रिप्रेजेंटेशन। चलिए हम लोग एक एक करके और समझेंगे। ये बात समझ में आई? हाँ, अब क्वेश्चन पूछिए। मीनिंग क्लियर हुआ? मीनिंग एंड कॉन्टेक्स्ट। हमने कॉन्टेक्स्ट गांधी जी का लिया, हमने कॉन्टेक्स्ट किसका लिया? मार्टिन लूथर किंग का लिया, नेल्सन मंडेला का लिया, पीस टॉक का लिया। पीस टॉक चाहे जिस कंट्री का उठा लीजिए आप, ठीक है। अब धीरे धीरे साइन करने लगिए, है ना, शांति से एक एक करके आगे बढ़ाते जाइए। क्लियर है? कोई यहां तक डाउट किसी को? तो इसलिए मेरे भाई ऐसे लिखते वक्त हाय तौबा मत मचाओ अपने दिमाग में। होता क्या है, ऐसे का टॉपिक आया नहीं कि हाय तौबा मचने लगा, मैं क्या लिखूं क्या लिखूं। शांत, हमें तो एकदम हथियार पता है। पहला हथियार हमारा क्या है? मीनिंग। हमें कुछ नहीं करना, क्वेश्चन आ गया सर अब इसका मीनिंग एकदम बेसिकली हमको समझा देते हैं। क्या लगता है इतनी बात बताएंगे तो एग्जामिनर को अच्छा नहीं लगेगा क्या? भाई हमने मीनिंग क्लियर कर दिया, उससे बड़ी बात क्या हो सकती है। लड़के ने उसके बाद एग्जाम्पल दे दिया मेरे को, जो बच्ची खसर मान ले कोई बात रह गई हो मीनिंग क्लैरिटी में, तो बाकी चीजें किसने क्लियर कर दी? कॉन्टेक्स्ट ने, बैकग्राउंड ने। क्वेश्चन, क्या विमेन एम्पावरमेंट हुआ है? विमेन एम्पावरमेंट इज रियलिटी, मान ले क्वेश्चन है। हाँ, विमेन एम्पावरमेंट क्या होता है ये वो, वो सब लिख लिया, पहला पैराग्राफ मीनिंग क्लियर कर दिया विमेन एम्पावरमेंट का मतलब क्या है। कह रहा रियलिटी है क्या? अब वहां पे बात करते हैं, फिर एग्जाम्पल ले सकते हैं, निर्भया कांड, Hathras gang rape, domestic violence on one side, क्या ये विमेन एम्पावरमेंट है? Glass ceiling, other hand moon पे लोग चले गए, मतलब बहुत जगह कल्पना चावला का एग्जाम्पल ले लीजिए, स्पेस में गई, ठीक है। या भारत में बहुत सारे अभी क्या है, चाहे आप, अ, स्पोर्ट्स में देख लीजिए, बॉक्सिंग में देख लीजिए, क्रिकेट में देख लीजिए, साइंटिस्ट देख लीजिए, फाइटर जेट चलाती हुई, ये भी एग्जाम्पल्स है। तो हमने कॉन्टेक्स्ट दिया दोनों का। अब बॉडी में बताएंगे हुआ कि नहीं हुआ, लेकिन दोनों साइड हमने क्या दिखा दिया, एक कॉन्टेक्स्ट कि आखिर ये क्वेश्चन तुमने क्यों मुझसे पूछा, इसलिए पूछा क्योंकि ये ये रिसेंट घटनाएं घटी। क्लियर है? क्लियर है क्या आप लोग? चलिए, कोई क्वेश्चन किसी का, कोई डाउट तो क्लियर हो जाएगा डाउट।